तो वो कह रहे थे उनको देवदूद दिखाई पड़े और वहाँ एक सुरंग जा रही है अगर आपके पास एक खास मात्रा में महारत हासिल है तो आप बड़े आराम से कूच सकते हैं और वापस आ सकते हैं आप इस शरीर को थोड़ा बहुत आगे पीछे कर सकते हैं अगर आप चाहें तो आप बहुत धेर सारी चीजों को महसूस कर सकते हैं बिलकुल यहीं जब हम कहते हैं मृत्यू तो एक लेवल पर मृत्यू की परिभाशा ये है कि आपने शरीर खो दिया है यही तो मृत्यू का मतलब है तो मेरा मतलब आईए दूसरे क्षित्रों में नहीं जाते हैं इससे आप बड़े चक्कर में पढ़ जाएंगे अब मृत्यू के निकट के अनुभाव की बात है तो देखे जिस चीज को ध्यान कहा जाता है हमारे पास एक विशेश प्रकार का ध्यान है जिसे शूनि कहा जाता है जिसका मतलब शूनि का शाब्दे का अनुवाद खाली पन है यह सही अनुवाद नहीं है लेकिन कोई सटी कंग्रेजी शब नहीं है तो खाली पन है या कुछ ना होना है तो अगर आप शूनि ध्यान में बैठ कर जम जाएं तो ये मृत्यू के निकट नहीं है असल में मृत्यू ही है लेकिन सचेतन मृत्यू है आप देखे अगर आपके पास मान लिजे कि आप साइकल चला रहे हैं आप एक नए नए साइकल सवार हैं जिसके पास थोड़ा ही संतुलन है तो आप इस तरह से जाएंगे और कोई दूसरा बच्चा है जो सवारी कर रहा है वो अपने हातों को खाली छोड़कर सीटी बजाएगा और यहां देखेगा और फिर से वापस आ सकते हैं, ये सब कुछ कर सकते हैं इसी तरह आपने शरीर के साथ भी अगर आपके पास एक खास मातरा में कुशलता है तो आप आसानी से कूट सकते हैं और वापस आ सकते हैं अब ये गलती किसी दवा की वज़े से हो रही है या कई लोगों के साथ 60-70 के दशक के दौरान जब LSD का समय था बहुत सारे लोग थे जो इसके बारे में बात कर रहे थे तो बहुत सारे लोग थे जो इस बारे में बात कर रहे थे और ये वाकही में उनके साथ हुआ था यह सुने वे था, क्योग यह थाक्त लेकर दिमाग का भ्रह्म कोई नहीं जानता था कि वह यह था, यह पक्का करने का कोई टरीका नहीं था, कि यह वास्ता में उनके साथ हुआ था यह नहीं," समय के कई लोगों से मिल चुका हूँ जिन्होंने वास्ता में उन चीजों का अनुभव किया था जिसे उनका जीवन कई माइनों में बदल गया था एक अजीब तरीके से लेकिन अचानक उनके बारे में सब कुछ बदल गया सिर्फ इसलिए कि कहीं न कहीं उन्हें आभास हो गया था कि शरीर को थोड़ा आगे पीछे किया जा सकता है अगर आप चाहें तो ये स्थाई चीज नहीं होती बस उस थोड़ी सी जागरुपता ने उनके जीवन को देखने के तरीके उनके व्यवहार और जीवन में करने की चीज़ों को बदल दिया तो ये मृत्यू के निकट की बात है तो मैंने वास्तों में ऐसा कुछ पढ़ा नहीं है लेकिन कुछ लोगों ने मुझे बताया है कुछ लोग प्रिये किताबे हैं जिनमें उनका कहना है उनको देवदूद दिखे हैं और वहाँ एक सुरंग जा रही है देखिए एक बात है जो आपको समझनी चाहिए जब कोई सर्जरी करवाने जा रहा होता है तो डॉक्टर्स आश्वस्थ हो सकते हैं मरीज को हमेशा डर लगता है कहीं वो मर न जाए हलो डॉक्टर आश्वस्थ हो सकते हैं उनको केस पता है उनने पता है वो क्या कर रहे हैं 99 प्रतिशत वो आश्वस्थ होते हैं कि वो क्या कर रहे हैं लेकिन मरीज एक बार जब वो अपनी आँखें बंद कर लेता है और अपना जीवन किसी को सौंप देता है उसको हमेशा डर लगता है कि क्या होगा तो हर छोटी चीज को वो मृत्यू समझता है ऐसा लोगों के साथ होता है अगर आप किसी के सिर पर बंदूक रख दें और बस चला दें और निशाना चूक जाएं या बंदूक खाली हो तो वो लगभग मर जाते हैं मृत्यू का करीब का अनभव होता है वो कुछ समय के लिए घुम हो जाते हैं और फिर वो वापस आ जाते हैं असल में वो सोचते हैं कि वो चले गए थे और वापस आ गए और उन्होंने सीन को उपर से भी देख लिया था सबसे पहली बात खेर मैं मृत्यू पर एक किताब लेकर आ रहा हूँ अंदर की बात मैं इसको साड़े छे साल से लिख रहा हूँ यह अभी तक पूरा नहीं हुआ है अभीद है अगले साल या उसके बात में इसे लेकर आऊंगा मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वास्तों में मृत्यू जैसी कोई चीज नहीं है यह केवल जीवन, जीवन और जीवन है इसका एक आयाम से दूसरे आयाम में, दूसरे आयाम से अगले आयाम में जाना है तो अगर मैं एक आयाम को खो दौँ तो ऐसा लगता है कि वो मर गया है, अभी ये एक medical fact है कि उनका कहना है कि लगभग 15 दिन में आप अपने मौझूदा शरीर का 7 किलो वजन खो देते हैं और कुछ नया उसकी जगा ले चुका होता है, हर 15 दिन में आपका वजन चाहे जो भी हो, आपको बस ये हिसाब लगाना है कि आप कितने पखवाले में पूरी तरह से जा चुके हैं, आपके शरीर में जो कुछ भी है वो लगातार खो रहा है और कुछ नहीं आ रहा है, लेकिन आप उसे मृत्यू के रूप में अनुभव नहीं करते हैं, हर भोजन में, हर रोज, आप जो अपना पेट खाली करते है आपके लिए ये मृत्यू के करीब का अनुभव होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता। लेकिन ये आपके साथ होता है क्योंकि आपके अनुभव में कुछ अलगाव हो रहा है, विशेश करके अनेस्थेटिक प्रभाव के कारण ऐसे अपनी विभिनक शमताओं से अलग हो यदि आप स्थितियों और अपने जीवन के विचारों और भावनाओं में नहीं उलगे हैं, तो बहुत-बहुत सी चीजें हैं जो आप यहीं अनुभव कर सकते हैं। आप यहीं यहां बैठे-बैठे अपने जीवन को वहां से देख सकते हैं, ठीक है? ये मृत्यू के निक मित्र से 25 साल के अंतराल के बाद मिला, जिसे वो अच्छे तरीके से जानता था जब वो उनिवर्सिटी में साथ में थे, तो उसने उसे रात के खाने के लिए घर परामंतरित किया, और एक भारतिये परिवार होने के ना थे, पत्नी सेवा कर रही थी और ये दो आदमी खान किये होता था, कुछ मागना होता था, तो वो कहता, मेरी हनी, मेरी सुईटी पाई, मेरी बुबुबु, मेरी कुकुकु, मेरी बुलबुल, और जो भी होता है, आप तमिल हैं, इसलिए मेरी थंगम, मेरी चुचु, और वो सारी चीज़ें, तो खाना होने के बाद, दोस्त और वो बोला, तुम कमाल के जिन्दगी जी रहो है ना, मेरी पत्नी के साथ मेरी शादी को 15 साल हो गए है, हम एक दूसरे की शकल भी नहीं देख सकते, जिस तरह से तुम अपनी पत्नी पर जैसे प्यार बरसा रहे हो, वो वाकई शांदार है, वो बोला, तुम क्या बात कर रह उसने का तुमने उसे बुल-बुल कहा, तुमने थंगम बुलाया, तुमने उसे वो कहा, उसने का रे यार मैं उसका नाम साथ साल पहले ही भूल चुका हूँ क्षमताओं का नुकसान दुर्भाग्य से बहुत सारे लोगों के लिए बहुत अच्छा काम करता है क्योंकि वो अपने क्षमताओं से पीड़त हो रहे हैं लाखों वर्षों के विकास के बाद जो सबसे बड़ी क्षमताओं हमारे पास आई हैं दुर्भागे से हम उनसे पीड़े थें क्योंकि हमने यूजर मैनुवल को नहीं पढ़ा है